नमस्ते दोस्तों मैं आसिस मोर हूँ दोस्तों मैंने आपको इस सोनालिका टेक्टर का गेर बाक्स खोल कर पार्ट वन में दिखाया है इसमें तीन नमबर गेर छोड़ दे रहा था और दो नमबर कभी कभी छोड़ रहा था अगर आप part 1 को नहीं वाच किये हैं तो मैंने नीचे discussion में लिंक दे दिया है वहाँ से आप देख सकते हैं तो दोस्तों यहाँ जल्दी से हम gearbox का अच्छे से सफाई कर लेते हैं इसके बाद हम इसके fitting का वीडियो दिखाएंगे तो आप वीडियो को लाश्ट टक वाच करते रही है दोस्तों इसमें जो parts खराबता हमने उसको मंगा लिया है तो यहाँ आप देख सकते हैं यह packing है यह gear टापा का है यह gearbox के पीछे का है और यह gearbox के आगे का packing है और दोस्तों लाक को भी बदल रहे हैं और यह needle roller है दोस्तों यह इसका parts number यहाँ उपर दिया हुआ है इसकी MRP 100 रुपे है और दोस्तों यह लाक टाइप वासर है यह आप देख सकते हैं यह पीछल का वासर होता है इसकी MRP 122 रुपे है और दोस्तों यह dog clutch gear है इसका part number उपर दिया हुआ है दोस्तों इसकी MRP 1004 रुपे है दोस्तों यह gear की MRP है 695 रुपे और दोस्तों यह dog clutch assembly second है इस पर MRP नहीं है यह दोस्तों हमें 1220 रुपे में मिला है और दोस्तों यह पुराने वाले gear है तो दोस्तों इसका यह जो यहाँ छोटा दाता है यह taper हो जाता है और इसका भी data जो है की taper हो गया है यहाँ इसी वज़े से यह gear छोड़ दे रहा था और इस वाले gear का भी यह जो छोटा दाता है taper हो गया है जिसके वज़े से gear छोड़ देगा और दोस्तों यहाँ इसका यह जो boost लगा हुआ है यह भी cut गया था जिसकी वज़े से काफी play बता रहा था play हो जाने के वज़े से भी gear छोड़ता है तो यह अब देख सकते हैं यह sonalika company का original gear है यह sonalika का genuine parts है दोस्तों अब जल्दी से हम इसके counter को fit करेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं हमने counter में ऐसे gear को लगा के रखा हुआ है ताकि जल्दी से gear fit हो सके तो दोस्तों इसके gearbox में हम एक एक gear करके लगाएंगे तो यहाँ ऐसे हम सभी gear को नीचे बैठा लेंगे तो ऐसे हमें सभी gear को gearbox में बैठा लेना है यह हमारे सभी gear बैठ गये हैं अब हम इसके counter को डालेंगे तो यहाँ ऐसे एक एक gear को counter में बैठा लेंगे दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज मेरे चैनल को subscribe कर ले और वीडियो को like और share भी जरूर कर दे दोस्तों हमने सोनालिका के gearbox का वीडियो पहले भी बनाया हुआ है दोस्तों उसमें top gear छोड़ दे रहा था तो हमने नीचे discussion में link दे दिया है वहां से आप देख सकते हैं तो दोस्तों यह आप देख सकते हैं ऐसे counter को हम gear में बैठाते हैं तो दोस्तों यहां हमने counter को बैठा लिया है तो यह आप देख सकते हैं दोस्तों यहां हमें लाक और चकनट को नहीं लगाना है इस counter को हमें नीचे ही रखना है तभी हमारा ऊपर का main sap का gear लगेगा दोस्तो अब हम में साप्ट को लगाएंगे तो यह अब्जेक्ट सकते हैं यह नया वाला गियर है और यह सब पुराने गियर है तो अब हम में साप्ट का फिटिंग करेंगे तो दोस्तो में साप्ट में जो गियर लगे हुए हैं तो सबसे पहले हम इसे पलट देंगे तो अब हम एक एक गियर को लगाएंगे तो यह आप देख चकते हैं यह वाला गियर पहले इसमें लगाएंगे तो यहां ऐसे हमें लगा लेना है अब उसके बाद इस वाले गियर को लगाएंगे अब दोस्तों यहां हमारा एक लाक लगेगा तो हमें लाक को भी लगा लेना है तो यहां ऐसे हम लाक को लगा लेंगे दोस्तों इस में साथ में तीन लाक लगेंगे अब दोस्तों इस वाले गेर को लगाएंगे तो यहां ऐसे इसको लगाएंगे अब दोस्तों इस पीतल के वासर को डालेंगे और इस वाले गेर को डालेंगे अब दोस्तों यहाँ परिश वाले गेर को भी हम लगा लेते हैं और उसके बाद इस लाक को लगाएंगे यह हमने दो लाक लगा चुके है अब दोस्तों गेर को दिरे दिरे पीछे करेंगे तो यहाँ गेर को पीछे करने के बाद इस वाले लाक को और पीछे करेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं यह सब गेर पीछे हो गए है अब इस दूसरे नंबर के लाग को भी पीछे करेंगे यहां ऐसे पीछे कर लेना है अब दोस्तों इसमें यह छोटे वाले गेर को लगाएंगे अब दोस्तों हमारे सभी गियर में साट में लग गया है तो अब हम लाग को बैठा लेंगे तो गियर को पीछे करने के बाद इस दूसरे लाग को भी बैठा लेंगे अच्छे से अब दोस्तों यहां हम लाग टाइप प्लेन वासर लगाएंगे और उसके बाद इस लाग को लगा देंगे तो यहां हमारा यह तीसरा लाग भी लग चुका है दोस्तों इस छोटे वाले गियर को भी यहां लगा देंगे ऐसे यह हमारा टाप गियर है अब दोस्तों हम टाप पिनियन के बैरिंग को लगा लेते हैं तो यह हमारे पास एर भी कंपनी का बैरिंग है इसे हम लगाएंगे तो यहां आप देख सकते हैं हमने टाप पिनियन बैरिंग को लगा लिया है दोस्तों यह बैरिंग तुट गया था दोस्तों अब यहां हम में साट में निडिल रोलर को लगाएंगे तो यहां आप देख सकते हैं ऐसे हम लगा लेंगे तो हलका ग्रिस लगाने के बाद यहां इस निडिल रोलर को बैठा लेंगे तो दोस्तों यहां हमने पूरे रोलर को लगा लिया है तो यहां आगे से टपिनियन को हम ऐसे लगाएंगे दोस्तों यहां तक लाने के बाद अब इस निढिल रोलर पे हम भागा लगाएंगे जिससे कि टाप पिनियन बैठाने में ये निटिर रोलर नीचे ना गिरे तो यहाँ ऐसे हम धागा लगा लेंगे अब टाप पिनियन को हम आगे से चोड़ देंगे और ये बहुत यासानी से बैठ जाएगा तो यहाँ आप देख सकते हैं टाप पिनियन बहुत ही आसानी से बैठ गया है यहाँ टाप पिनियन बहुत ही अच्छे से बैठ गया है तो दोस्तों यह हमारा उपर का में साप और टाप पिनियन अच्छे से से सिट हो गया है अब दोस्तों हम टाप पिनियन के आगे वाले लाग को भी लगा देंगे यहां ऐसे और दोस्तों यहां हमने काउंटर के चकनाट और लाग को भी लगा दिया है तो यह अब देख सकते हैं हमने अच्छे से लगा लिया है अब दोस्तो इसमें हम चिलमची और इस प्लेट को भी लगा देंगे तो यहां हमारा आगे का यह फाइनल हो गया दोस्तो अब हम काउंटर के पिछे वाले हाफ काउंटर को लगाएंगे तो दोस्तो यहां हमने हाफ काउंटर को लगा लिया है और यहां हमने PTO साप्ट को भी अच्छे से लगा लिया है अब दोस्तों यहां हम Low High Gear को लगाएंगे तो पहले इस Gear को अंदर लगा लेना है और इस वाले Gear को ऐसे लगाना है यहां ऐसे लगा देंगे और साप्ट को ऐसे बैठा देंगे और यहां इस बेरिंग के कालर को अच्छे से बैठा लेना है तो जल्दी से यहां हम ऐसे बैठा लेते हैं तो यहां कालर को अच्छे से बैठाने के बाद अब इसके प्लेट को लगाएंगे तो दोस्तों यहां आप देख सकते हैं इसमें सीम लगा हुआ है इसमें से हम एक सीम को निकाल देंगे जो पतला वाला है और इस प्लेट को हम अच्छे से टाइट कर देंगे तो दोस्तों यहां हमारे सभी गेर फिट हो चुके हैं अब हम इसके शिप्ट राट को लगाएंगे तो यहां आप देख सकते हैं हमने इसके फार्क और शिप्ट राट को लगा लिया है तो यहां ऐसे सभी फार्क और शिप्ट राट को लगा लेना है और इसके बोल्ड को भी अच्छे से टाइट कर देंगे अब दोस्तो इसके gear box को हम engine में लगाएंगे तो यहां यह जो फार्क देख रहे हैं इस crutch bearing में फसाना है तो यहां gear box को आगे करेंगे और यह बहुत यासानी से फस जाएगा दोस्तो अब tractor को चला के हम check करेंगे कि हमारा 3 नमबर छोड़ रहा है की नहीं तो दोस्तों यहां हमने दूसरा गेर लगा लिया है अब थोड़ा और स्पीट करने के बाद हम तीसरे गेर को लगाएंगे तो यह आप देख सकते हैं हमने तीसरा गेर लगा लिया है तो दोस्तों यहां आप देख सकते हैं यह तीन नमबर गेर नहीं छोड़ रहा है हमने काफी स्पीड में गारी को भगाया लेकिन यहां तीसरा गेर नहीं छोड़ रहा है तो यह आप देख सकते हैं यह तीन नमबर लगा हुआ है तो दोस्तों यह आप देख सकते हैं इसका तीन नमबर गेर नहीं छोड़ रहा है अब हमने चाप गेर को लगा लिया है दोस्तों अब हमारा ट्रेक्टर बिल्कुल ओके है दोस्तों मिलते हैं अब अगले वीडियो में कुछ नया लेके तब तक के लिए धन्यवाद